पुर्णा होने के कारण नए कार्य की और कदम रख रहे हैं स्रिमान गुलाम नभी आजाद जी, स्रिमान समसेर सिंजी, मीर मुहमद प्रयाद जी, नाजिर एहमद जी मैं आप चारों भानुभावों को, इस सदन की स्वभा बढ़ाने के लिए, आपके अनुभाव का, आपके ज्ञान का, सदन को और देश को लाब देने के लिए और अपने खेत्र की समस्याओं का सवाधान के लिए, आपने जो कुछ भी योगदान किया है, उसके लिए, मैं सबसे पहले तो आपका धन्यवाद करता हूँ मिर महमद जी और नजिर एहमद जी, ये दोनों ऐसे साथी, सदन में शायद उनके तरह बहुत कम लोगों का ध्यान गया होगा, लेकिन कोई भी सत्र ऐसा नहीं होगा, कि जिनके साथ मुझे मेरी चेंबर में बैठ करके, अलग-अलग विश्याओं पर सुनने का समझने का मोका न मिला, इवन कश्मीर की भी बारी किया, जब उनके साथ बैठता था, कभी कभी तो परिवार के साथ भी आते थे, इतने अलेक पहलू मेरे सामने रखते थे, वो मेरे लिए भी बड़ा इनलाइटिंग रहता था, तो मैं हमारे इन दोनों साथों का, जो मेरे साथ व्यक्ति के दुरुप से नाता रहा, और जो जानकारिया मुझे वो मिलती थी, मैं उसके लिए उनका रदय से अभार भी व्यक्ति करता हूं, और मुझे विस्वास है को उनका कमिट्मेंट और उनकी एक शमता, ये दोनों देश के लिए और विशेश करके जम्मु कश्वीर के लिए काम आएगी, देश की एकता, देश के सुक्ष, शान्ति वैफों को बढ़ाने में काम आएगी जो मुझे पुरा भी स्वास है, हमारे एक साथी समसेर से जी, अब तो याद भी नहीं रहा कितने सालों से मैं उनके इसी छेत्र में मैं काम करता था, कई वर्षों तक जम्मु कश्वीर में भी काम करने का मुझा मिला, तो मेरे साथी कारकरता के रूप में, कभी एक स्कूटर पर ट्रावल करने का मुझा मिलता था, बहुत छोटी आयू में जो इमरिजन्सी में जेल में गए, उसमें समसेर से जी थे, और इस सदन में समसेर जी जी की उपस्तिती 96% है, यह अपने आप में याने जो दाईत्वे जनता ने उनको दिया, उसको बिलकुल शत्र प्रतिशत निभाने का प्रयास, म्रदिबाशी हैं, सरल हैं, और मुझे विश्वास है कि जम्मु कश्मीर से रिटार होना वाले चारे आदरने सरदस्यों के लिए, उनके जीवन का यह कारकाल सबसे उत्तम कारकाल है, क्योंकि इतिहास ने एक नई करवट बदली हैं, और जिसके वो साक्षी बने हैं, सहियात्री बने हैं, यह उनके जीवन की महत बड़ी कहता है, सिमान गुलाब नभी जी, मुझे चिंता इस बात की है, कि गुलाब नभी जी के बाद, इस पद को जो समालेंगे, उनको गुलाब नभी जी से मैच करने में बहुत दिकत पड़ेगी, क्योंकि गुलाब नभी जी अपने दल की चिंता करते थे, लेकिन देश की और सदन की भी उतनी ही चिंता करते थे, यह च्छोटी बात नहीं है जी, बहुत बड़ी बात है, वरना अपोजिशन के लीडर के रूपे, अपना दबदबा प्यादा करना, यह सब मोह किसी को भी हो सकता है, लेकिन उन्होंने सदन से, मैं शरत्पभार जी को भी इसी केटेगरी में रखता है, वे सदन की और देश की चिंता को प्रायोरिटी देने वाले नेताओं में से रहे हैं, गुलाब नभी जी ने बख्खुभी इस काम को निभाया है, मुझे आद है, इस कोरोना काल में, मैं एक फ्लोर लीडर्स की मिटिंग कर रहा था, तो उसी दिन गुलाब नभी जी का फोन आ रहा, तो बोदी जी यह तो ठीक हैं आप करते हैं, लेकिन आप एक काम कीजिए, सभी पार्टी लीडर्स की मिटिंग जरू बुलाइए, मुझे अच्छा लगा, कि उन्होंने पार्टी लीडर्स के साथ, सभी पार्टी अध्यक्षों के साथ, बैठने का मुझे सुझाव दिया, और मैंने उस मिटिंग को किया भी, गुलाब नभी जी के सुझाव पर किय और मुझे कहने में यानि इस प्रकार का संपर्ख और उसका मूल कारण है कि उनको दोनों तरफ का अनुभग रहा है सत्ता दलका भी और विपक्ष का 28 साल कारकार यह अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है बहुत साल पहले की बात है शाइद अट्ल जी की सरकार हो की मिड़ा ने रहा है मैं यहां सदन में किसी काम से आया था मैं तो तब राजनीति में नहीं था इनस अग्रेट्रण पॉलिटक्स में नहीं था मैं काम करता था तो मैं और गुलाब नभी जी ऐसे ही लॉबी में गप्ल मार रहे थे अब जैसा पत्रकारों का स्वफाव रहता है वड़ाब नजन लगाएं बैठे थे कि ये दुरों का बेल कैसे हो सकता है हम हसी घुसे से बाते कर रहे थे तो हम जैसे ही निकले तो पत्रकारों गहल लिया है गुलाब नभी जी ने बहुत बढ़िया जवाब दिया है वो जवाब हम लोगों के लिए बहुत काम आने वाला है उन्हों का भाई देखिए आप लोग हमको अख़वारों में या टीवी माध्यमों में या पब्लिक मिटिंग में लड़ते जगर के देखते ह लेकिन सच मुझ में इस चत के नीचे हम जैसे एक परिवार का बाताओं कहीं नहीं होता है इतनी हमारी आत्मतिया होती है इतने सुक दुख होते हैं यह जो स्पिरिट है वो स्पिरिट अपने आप में बहुत बड़ी बात होती है गुलाम नभी जी का एक शौक साइद रहते हैं तो बंगले की दिवारे अपना सोफा से उसी के आसपास हमारा दिमाग रहता है लेकिन गुलाब नभी जी ने उस बंगले में जो बगीचा बनाया है यह एक प्रकार से कश्मीर की घाटी की याद दिला दे है ऐसा बगीचा बढाया है और इस काम को गर्व भी है वो समय देते हैं नहीं नहीं चीजें जोडते हैं और हर बार जब कॉंपटिशन होती है तो उनका बगलो रबर वल नहीं आता है यह अपने सरकारी जगा को भी कितने प्यार से समालना यह बिलकुल मन से उन्होंने इसको समाला है जब आप मुख्यमंत्री थे मैं भी एक राज्य का मुख्यमंत्री के नाते काम करता था हमारी बहुत गहरी निकड़ता रही है उसकाल करने शायद ही कोई ऐसी घटना निमिल सकती है कि जबकि हम दोनों के बीच में कोई संपर्ख सेतु ना रहा है एक बार गुजरात के यात्री क्योंकि जमुके में गुजरात बहुत बड़ा नंबर रहता है और टरिस्टों ने पर हमला कर दिया कि करीब हाथ लोग साइद मारे गए सबसे पहले गुलाम नभी जे का मुझे फोन आया और वो फोन सिर्फ सुचना देने का नहीं था उनके आशू रूक नहीं रहे थे फोन पे उस समय प्रणव मुखर जी साथ डिफेंस मिनिस्टर करेंगे मैंने उनको फोन किया अगर अगर फोर्स का हवाई जहाज मिल जाए इंडेड़ बोड़ी को लाने के लिए रात देर हो गई थी और मुखर जी साब नेका अब चिंता मत कीजिए मैं करता हूं भी होसता लेकिन रात में खेर गुलाम नभी जी का फोन आया वेर पुट थे भी होसता है व्रूपकी शॉर आपको थो पुझे उन्हें मुझे फोन दिया और जैसे अपने परिवार के सदस्य की चिंता करें परिवार के सदस्य की चिंता परिवार के सब्सक्राइब सब्सक्राइब जिवन में आते रहती है लेकिन उसे कैसे पचाना मेरे लिए बड़ा बाहुपल था दूसरे दिन सुबह भोना आया तो मोडीजे सब लोग पहुंच गए इसलिए एक मित्र के रूप में गुलाम नवीजी को गटना और अनुरोव के आधार पर मैं आधर करता हूँ और मुझे पुरा विश्वास है कि उनकी सौम्यता नम्रता इस देश के लिए कुछ कर गुजरने कि उनकी कामना वो कभी उनको चेंड से बैटने देगे और मुझे विश्वास है कि जो भी दाईत्म जहां भी वो सम्मानेंगे भी जुरूर वैल्यू एडिशन करेंगे कॉंट्रिबिशन करेंगे और देश उनसे लभाविन प्रित होगा इस अवरा पक्ता विश्वास है मैं फिर एक बाद उनकी सेवाओं के लिए आधर पुर्वक धन्यवाद करता हूं और व्यक्तिकद रूप से भी मेरा उनसे आगरह रहेगा कि मन से मत मानों कि अब आप इस सदन में नहीं हो आप के लिए मेरे द्वार हमेशा खुले इन चार मानिये सदन सों के लिए खुले हैं आपके विचार आपके सुझाव क्योंकि देश में सब बहुत जरूरी होता है यह अनुभव बहुत काम आता है मुझे मिलता रहेगा यह पेच्छा मैं रखता ही रहूँगा आपको मैं निवरूत होने नहीं दूँगा फिर एक बार बहुत शूप काम ना है धन्यवाद निवाद भजार मजिए शरद पावर जी शरद पावर जी शरद पावर जी आज कर दीन कई साओर से हमारे साथ अस्ता ही युग देने वारे साथी अस्ता है